तो ये जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये है आधार कार्ड फॉर्म। यहाँ पे आप लोगों को जो भी इंफॉर्मेशन है उसको यहाँ पे एंट्री करने का काम आप लोगों का रहेगा। जैसे आधार नंबर, पर्सनल आइडेंटिटी यहाँ पे डालेंगे, पर्सनल एड्रेस आप यहाँ पे डालना होगा। आप लोगों को सब कुछ दिया जाएगा, बस आप लोगों को देख देख कर इन सभी चीज़ों को इस जगह पे फिलअप करने का काम आप लोगों का रहेगा। ये देखिए जैसे स्ट्रीट, पीओ नेम, सब कुछ आपको सब district, state, pin code, ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे फिलअप करेंगे। इस तरह का आप लोगों को फॉर्म मिलेगा, इसी को आप लोगों को यहाँ पे एंट्री करने का काम आप लोगों को मिलेगा। यहाँ पे देखिए और दूसरा ये फॉर्म है, इस तरह का भी आप लोगों को मिलेगा। I have enrolment ID Aadhaar यहाँ पे दिखाई देगा, आधार नंबर डालेंगे, full name, pin code, image, ये सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। फिर यहाँ पे भी आप लोगों को दिखाई देगा, इस तरीके से आप फिलअप करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, इस तरीके से आप लोग इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। यहाँ पे Aadhar card data entry का वर्क रहेगा। यहाँ पे data entry आप लोगों को दिया जाएगा, डाटा जो भी डाटा है दिया जाएगा उसको सिर्फ आप लोगों का यहाँ पे एंट्री करने का काम रहेगा। तो इसी के बारे में मैं एक एक स्टेप आप लोगों को बताऊंगा, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal। आज मैं आप लोगों को Aadhar card data entry work के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे आप लोगों को जो भी एंट्री करना है वो आधार कार्ड से संबंधित आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिलेगा। सही तरीके से आप लोगों को यहाँ पे काम करना होगा। ये एक इंटर्नशिप है, आप लोगों को यहाँ पे हो सकता है छः हफ्ते से लेकर एक साल तक का यहाँ पे आप लोगों को इंटर्नशिप मिलेगा और यहाँ पे आप लोगों को सैलरी मिलेगा। ये वर्क आप Work from Home और वर्क फ्रॉम ऑफिस कहीं पे भी इस वर्क को कर सकते हैं। अच्छा सा वर्क है, एक एक स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखिएगा। तो जैसे हम इस वेबसाइट में आते हैं, देखिएगा आप लोगों को इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोगों को UIDAI सिंपल आप लोगों को क्रोम में टाइप कीजिएगा और उसको ओके कर दीजिएगा। आप इस तरह के इंटरफेस पे पहुंचेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को लैंग्वेज को सेलेक्ट करना होगा, इंग्लिश, हिंदी, बांग्ला, कोई भी लैंग्वेज। मैं इंग्लिश को सेलेक्ट करूंगा। जैसे हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए जैसे हम इस इंटरफेस पे पहुंचेंगे आप लोगों को यहाँ पे देखिएगा, ध्यान से देखिए किस तरीके से आपको इस वर्क को मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा, ये चीज मैं आप लोगों को बताऊंगा। यहाँ पे आप लोगों को थ्री लाइन दिखाई देगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये थ्री लाइन आप लोगों को दिखाई देगा। इस थ्री लाइन पे सिंपल हमको ऐसे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद my Aadhaar, about UIDAI, ecosystem, media and resource, contact and support मिलेगा आप लोगों को। अबाउट UIDAI यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा। जैसे इसको आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों को बहुत से ऑप्शन दिखाई देगा, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे फिर आप लोगों को बहुत से ऑप्शन आप लोगों को दिखाई देगा। यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी देखिएगा, लीगल फ्रेमवर्क और वर्क विथ UIDAI आप लोगों को दिखाई देगा। देखिए थर्ड नंबर में वर्क विथ UIDAI, इस पे हम सिंपल क्लिक कर देंगे। जैसे हम वर्क विथ UIDAI में आपको क्लिक करेंगे, देखिए वर्क विथ UIDAI आप लोगों को दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप लोगों को करना क्या होगा, इस चीज को आप लोगों को समझना होगा। इसको स्क्रॉल करना है, नीचे आना है। देखिए यहाँ पे बहुत से काम दिखाई देगा, वॉलंटियर दिखाई देगा, official served in the past, tenders, internship in UIDAI आप लोगों को ये ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो ऑप्शन आप लोगों को दिखाई देगा internship in UIDAI, click here internship policy. अब सबसे पहले आपको पॉलिसी को समझना होगा, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे।
जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड का बटन दिखेगा, डाउनलोड में हम ऐसे क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिएगा आप लोगों को यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगा इंटर्नशिप स्कीम, ये स्कीम तो about UIDAI, actually UIDAI क्या है उसके बारे में आप लोगों को यहाँ पे बता दिया गया है। ये आधार कार्ड से संबंधित है, unique identification authority of India. हमको यहाँ पे इसके बारे में स्क्रॉल करना है और ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा इस वर्क, ये इंटर्नशिप का ऑब्जेक्टिव क्या है, to allow young academic talent to be associated with the UIDAI work for mutual benefit. तो ये ऑब्जेक्टिव, इसका ये इंटर्नशिप का ऑब्जेक्टिव मेन ये है कि यहाँ पे जो भी यंग एकेडमिक टैलेंट है उनको UIDAI का वर्क एक्चुअली क्या है इसके बारे में समझाना है, इनका ऑब्जेक्टिव, ये बात समझ लीजिएगा। तो क्या है UIDAI एक्चुअली, ये कैसे काम करता है, ये सब कुछ यहाँ पे आप लोग इस इंटर्नशिप में आप लोगों को जानने का मौका भी मिलेगा। तो इस इंटर्नशिप को पाने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए? Only Indian citizens are eligible to apply under this policy. इसमें खाली इंडियन सिटीजनशिप ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ये समझ। अब जो भी क्वालिफिकेशन आपका है, या यहाँ पे आप लोगों को बीटेक बीई होनी चाहिए, इस तरीके से 60% मार्क्स आप लोगों को मिनिमम होनी चाहिए। ग्रेजुएट्स है, ग्रेजुएट्स को यहाँ पे मिलेगा 60% और इक्विवेलेंट मार्क्स इन ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन में 60% होनी चाहिए। उस तो ये जो इंटर्नशिप है इसके लिए आप लोगों को या तो 6 वीक्स की होनी चाहिए कम से कम, और ज़्यादा 12 महीना यानी कि 12 मंथ इतना इंटर्नशिप रहेगा आप लोगों को। या 6 वीक्स के लिए कर सकते हैं या 12 महीने के लिए कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड कराया जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों को अब नीचे आना है, प्लेस ऑफ इंटर्नशिप आप लोगों को बताया गया है। यहाँ पे आप इंटर्नशिप करना चाहते हैं तो आपको Work from Home भी कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ की ऑफिस है बेंगलुरु में हेड ऑफिस, वहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने रीजनल ऑफिस UIDAI का जो भी रीजनल ऑफिस है वहाँ से भी आप इस वर्क को कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब आप लोगों को स्टाइपेंड क्या मिलेगा, आप लोगों को ध्यान में रखना होगा कि आप लोगों को पेमेंट क्या मिलेगा। यहाँ पे दो तरह का पेमेंट आप लोगों को मिलेगा, वर्क फ्रॉम ऑफिस का अलग पेमेंट है और Work from Home अलग पेमेंट आप लोगों को मिलेगा। यहाँ पे टेक्निकल, प्रोफेशनल और नॉन टेक्निकल तीन तरह का वैकेंसीज आप लोगों को मिलेगा। अब आप लोगों को यहाँ पे Work from Home अगर आप काम करते हैं, अगर आप बीटेक पढ़े लिखे हैं, बीटेक आपके क्वालिफिकेशन है, तो आप लोगों को ऑफिस में काम करते हैं तो 30,000 और Work from Home करते हैं तो 15,000। एमटेक वालों के लिए Work from Home में 20,000 मिलेगा। तरीके से अगर आप नॉन टेक्निकल है, टेक्निकल नहीं है, अगर आप अंडर ग्रेजुएट है तो आप लोगों को Work from Home के लिए 10,000 रुपया मिलेगा। पोस्ट ग्रेजुएट है और नॉन टेक्निकल में आप काम कर रहे हैं तो आप लोगों को Work from Home अगर काम करने, करना चाहते हैं तो आप लोगों को 15,000 रुपये आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। तो इतना पेमेंट आप लोगों को मिलेगा। अप्लाई कैसे करना है, अब अप्लाई कैसे करना है इस चीज को समझिएगा। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आप लोगों को इसी 3 लाइन में क्लिक करना है। जैसे करेंगे और अबाउट UIDAI आप लोगों को दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे और वर्क विथ UIDAI में ही आपको ऐसे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इसी पेज में आप पहुंचेंगे। जैसे देख रहे हैं आप लोग इसी पेज में पहुंचेंगे और यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए ये सर्च का ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे आप लोगों को लिखना क्या है, इतना लिखने के बाद अब आप लोगों को स्क्रॉल करना है। देखिए इसको आप लोगों को दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आप लोगों को इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आप इसको क्लिक करेंगे, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म फॉर इंटर्नशिप, अब यहाँ पे आप लोगों को इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग क्लिक here for application, यहाँ पे देखिए ध्यान से एप्लीकेशन फॉर्म फॉर इंटर्नशिप, यहाँ पे देख रहे हैं click here for application form for internship PDF. तो इसको हम ऐसे क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को एक फॉर्म दिखाई देगा। देखिएगा ये पूरा दिखाई देगा। अब यहाँ पे आप लोगों का दो लिंक दिखाई देगा, सबसे टॉप वाला ऊपर वाला लिंक जो ये लिंक है इस पे आप लोगों को ऐसे क्लिक कर देना होगा। जैसे हम इस लिंक पे क्लिक करेंगे अब आप लोग देखिएगा एक फॉर्म खुलेगा। उस फॉर्म में आप लोगों को फिलअप करना होगा। इंटर्नशिप एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे आप लोगों को पूरी इंफॉर्मेशन को फिलअप करना होगा। यहाँ पे please fill the below details and also send the CV with photo to the email tech internship at the rate of U I D I dot net dot in में आप इसको सेंड करेंगे। अब सबसे पहले ईमेल आईडी लिखेंगे, अपना name, address, phone number, father's name लिखेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, आपका क्वालिफिकेशन यहाँ से चूज करेंगे। देखिए बीटेक, बीई, एमटेक, पीएचडी जो भी है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इंजीनियरिंग ब्रांच या डिसिप्लिन आपका जो भी है यहाँ पे आप टाइप करेंगे। बोर्ड, यूनिवर्सिटी, इंस्टीट्यूट का एड्रेस आप यहाँ पे, नाम और एड्रेस आप यहाँ पे लिखेंगे। कोर्स स्टेटस आप जो भी पढ़ रहे हैं, अभी कर रहे हैं या आप कंप्लीट कर चुके हैं, यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। कौन सा ईयर में आपने कंप्लीट किया ये यहाँ पे लिखेंगे। सेमेस्टर यहाँ पे देखिए कौन सा semester, first, second, third, fourth, fifth, six, देखिए या कंप्लीटेड जो भी है आप यहाँ पे लिखेंगे। स्किल जो भी है यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। कोई भी स्किल यहाँ पे दे दिया गया है, इनमें से कोई एक स्किल को आप यहाँ पे टाइप करेंगे। पीरियड ऑफ इंटर्नशिप रिक्वायर्ड, आप कितना समय के लिए इंटर्नशिप करना चाहते हैं, छह वीक, तीन महीना, छह महीना, नौ महीना, जो भी हो सेलेक्ट कीजिए। मोड ऑफ इंटर्नशिप ऑनलाइन यानी कि रिमोट वर्क करना चाहते हैं या ऑफलाइन बेंगलुरु में करना चाहते हैं, आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। डिजायर्ड मंथ ऑफ ज्वाइनिंग, कौन से महीने में आप ज्वाइन होना चाहते हैं, जून 24 में, जून 2024, जुलाई 2024, अगस्त, सितंबर, जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। और इसके बाद I agree के बटन पे क्लिक करके सबमिट में क्लिक कर दीजिएगा। डेफिनेटली आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिल जाएगा। तो अच्छा वर्क है, गवर्नमेंट वर्क है ये, आ, Aadhar card में आप लोगों का यहाँ पे जॉब मिलेगा। तो इस तरीके से अप्लाई कर दीजिएगा, डेफिनेटली आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तभी आपको यहाँ पे वर्क मिल जाएगा। सही तरीके से इंफॉर्मेशन दीजिएगा, डेफिनेटली आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.